अस्लाम अलेकूम गेटरी, कैसे हैं आप सब लोग? मैं आप लोगों की इस्लामियाद की टीचर सिल्फ स्कूल आप टुमारो सिटी कैमपस बनवाएं प्यारे बच्चों, आज हम लोग सबक नमबर दो, वुजू स्टार्ट करने जाएं और लेक्चेर नमबर फाइब यहां देखिए, मेरे पास आप लोगों के लिए कुछ पिक्चर हैं, और इन पिक्चर के इन तस्वीरों के ज़री हैं, मैं आप लोगों को वुजू का तरीका समझाने जाएं तो बच्चे, वुजू करने से पहले क्या पढ़ना चाहिए? very good वुजू करने से पहले बिस्मिल्ला पढ़नी चाहिए बिस्मिल्ला हुराह्मान पढ़के आप लोग सबसे पहले तीन बार अपने हाथों को दोए उसके बाद आप लोग तीन बार कुली करेंगे प्यारे बचों आप गोर से सुनेंगे और इसकी घर में प्डैक्टिस करेंगे उसके बाद आप लोग तीन बार नाक में पानी डादएगे उसके बाद आप लोग तीन बार अपने Ng को अच्छी तरह से दोएगे और पहशानी से थोड़ी तक और दाएं कान से बाएं कान तक मुख को अच्छी तरह से दोएंगे तागे कोई भी हिस्सा फुश्क ना रहे उसके बाद आप लोग अपने हाथों को तीन बार अच्छी तरह से दोएंगे पहले दाएं हाथ को फिर बाएं हाथ कोनियों तक दोएंगे आप उसके बाद आप लोग अपने सर का मसा करेंग और उसके बाद कानों का मसा करेंगे। यह करेंगे इसारह मसा करेंगे। कि आजसे दशात Pastor AYना वाली उंगलिया उड़ियां कानों के अंदर। और अंगुठा कां करें पीछे हो। उसके बाद आप गर्दन पर हाथ हाथ घरेंगे। और सबसे आखिर में आप लोग तीन बार पाउं दूंगें सबसे पहले दाया पाउं और उसके बाद बाया पाउं प्राइरे बचो इसकी प्रेक्टिस करने के बाद आप लोग अपनी किताबें कुलेंगे सबसे पहले डेट और डेई लिकने के बाद आप लोग मुश्किल अलफास को साथ साथ अंडरलाइन करें तो सबक नमबर दो है वुजू इसलाम में तहारत को बहुत एमियत हासिल है नभी करीम स्वाला अल्यवाले वाले से लिए रिशाद परमाया से करना जरूरी है वुजू करने का तरीका वुजू शुरू करने से पहले बिसमिल्लार रह्मान रहीं पढ़ें दोनों हाथ कलाईयों तक तीन बाद दोएं खयार रखें कि उंगलियों के दर्म्यान जगा खुश्क ना लें अच्छी तरह तीन बार कुली करें और उंगली से दान साफ करें मसवाग कर लेना ज़्यादा बेगर है नाक में तीन बार पानी डालकर जारें याध को जारें बाएं हाथ की छोटी वुश्क नाक साहक करें चेहरे को तीन बार अच्छी तरहां तिशानी से लेकर ठोड़ी तक और डाय कान से बाय कान तक धुएं और तसली कर लें कि कोई जरासी जगा भी खुश कुलें पहले डाया और फिर बाया हाथ कोनियों समेट तीन बार मल कर धुएं यहां तक आप लोग 2-3 दुफ़र दुराई करेंगे और उसके बाद आप लोग अपनी कापियां खुलेंगे कापि खुलेंगे बाद आप लोग सबसे पहले एक टाइटल पेज बनाएंगे टाइटल पेज में यहां देखिया आपके सामने एक ड्राइंग बनी ही है बनाने की बाद आप लोग लिखेंगे सबक नमबर 2-वजू और उसके बाद अगले पेज पेज पे जाकर आप पहले बी लिखेंगे तारीख लिखेंगे गर के काम को टिक करेंगे और उन्मान होगा वजू सवाल नमबर 1 है क्या बगएर वजू के नमाज पढ़ी जा सकती है तो जवाब है जी नहीं वजू के बगएर नमाज नहीं पढ़ी जाए सवाल नमबर 2 है वजू करते वख अगर थोड़ी सी जगा फुश्क रह जाए तो क्या वजू हो जाता है तो प्यारे बच्चों क्या वजू हो जाते हैं? बिल्कुल भी नहीं इसका जवाब है जी नहीं वजू नहीं होगा प्यारे बच्चों आज आप लोग इस काम को नोट बुक पे लिखने के बाद रफ रिजिस्टर पर प्रेक्टिस करेंगे और मैंने आप लोगों को बोला कि आप लोग मुझू की प्रेक्टिस करेंगे तो आप लोगों ने आज मुझू की प्रेक्टिस जरूर करनी है और कल मैं आप लोगों से इसके बारे में पूछू हूँ तो अलला हाफिस स्टूडिन्ट इंशाला कल में लिए